हेलो शो नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube channel Desi RJ B four you में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Betnovate N cream, ठीक है। Betnovate N cream को कब और कहाँ और कैसे यूज करें, इन सभी के बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों, ठीक है। लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑल पे जाके प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली हर नई वीडियो के बारे में सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए दोस्तों। लाइक कमेंट आपको जरूर करना है दोस्तों। जैसा कि Betnovate N cream का यूज आप पलक का सूजन, ठीक है, कई बार आप जैसे कि आप शाम को सोते हो और सुबह जागते हो तब आंखों में सूजन सा आना स्टार्ट हो जाता है, कई बार देखते होंगे उस तब भी आप इसका यूज कर लेना दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा आंख का आना, ठीक है, कई बार आंखों के ऊपर पलक की यानी कि साइड में फुंसी वगैरह होनी स्टार्ट हो जाती हैं, तब आप इसका यूज कर सकते हो दोस्तों। इसके अलावा इसका यूज आप कान के संक्रमण में भी कर सकते हो। कान के संक्रमण यानी कि कई बार कान के अंदर की साइड में या फिर बाहर की साइड में फुंसी सी होनी स्टार्ट हो जाती है, तब भी आप इस Betnovate N cream का यूज कर सकते हो दोस्तों। काफ़ी कारगर और शानदार इसका रिजल्ट रहता है, ज़्यादा महंगी भी नहीं है दोस्तों। इसलिए एक इसका यूज किया जाता है एलर्जी में। एलर्जी कई बार आप देखते होंगे धूल से या फिर धुएं से या किसी अन्य कारण की एलर्जी से आपके शरीर पे चकत्ते वर्की होने स्टार्ट हो जाते हैं, तब भी आप इसका यूज कर सकते हो दोस्तों। इसके अलावा आप इसका यूज कर सकते हो बैक्टीरिया संक्रमण में, ठीक है। बैक्टीरिया संक्रमण क्या होता है, कई बार वातावरण के अनुसार वातावरण में कई बार क्या होता है कि प्रदूषण ज़्यादा होता है, उसकी वजह से भी बैक्टीरिया से कुछ संक्रमण होना स्टार्ट है, तब भी आप इसका यूज कर सकते हो दोस्तों। इसके अलावा आँख का आना, ठीक है, आँख का आना यानी कि कई बार आँखों के अंदर ज़्यादा कीचड़ आनी स्टार्ट हो जाती है, तो आप उसको Betnovate N cream को हल्की हाथों से अपनी पलकों के ऊपर धीरे धीरे लगा लेना, ठीक है, जिससे आंखों में कीचड़ आना बंद हो जाएगा दोस्तों। काफ़ी शानदार और ज़बरदस्त क्रीम है ये। इसकी एमआरपी की बात की जाए तो तैंतीस रुपये से पैंतीस रुपये के बीच इसकी एमआरपी रहती है, तो प्रत्येक मेडिकल पे आपको मिल जाएगी दोस्तों। इसके अलावा इसका यूज आप आँख के सूजन में भी कर सकते हो दोस्तों। इससे आँख के सूजन में आप हल्की सी आँखों के ऊपर, पलकों के ऊपर लगा लेना दोस्तों, ठीक है, जिससे आंखों का सूजन खत्म हो जाता है दोस्तों, ठीक है। काफ़ी ज़बरदस्त और शानदार टेबलेट है तो सॉरी क्रीम है दोस्तों। इसके अलावा इसका यूज आप और कैसे करें, कि क्या इसके कुछ इसके बेनिफिट हैं, ठीक है, यानी पहले मैं आपको इसके साइड इफेक्ट भी बता दूं। ये तो थे बेनिफिट, ठीक है। side effect इसके क्या होते हैं, जैसे रक्तचाप में वृद्धि, हड्डियों में वृद्धि का बदलाव या त्वचा पर निशान पड़ जाते हैं। कई बार ग्लूकोज स्तर में वृद्धि भी हो जाती है दोस्तों, कई बार सूखी त्वचा भी होने, या फिर त्वचा पर छाले या दाने या मुआसे या हड्डी का फ्रैक्चर या मंद नाड़ी होनी स्टार्ट हो जाती है। इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं दोस्तों, ठीक है।
इसके अलावा इसको कई बार क्या होता है कि इसके कुछ दुष्प्रभाव, गंभीर प्रभाव भी होने स्टार्ट हो जाती है। यानी कि कौन से गंभीर प्रभाव हैं जिसमें आप इसका यूज नहीं कर सकते, जैसा कि एलर्जी, लीवर रोग या संक्रमण या फिर निर्जलीकरण, ठीक है, डिप्रेशन या क्रोन रोग या आंतों का सूजन या पेट में सूजन।